गुड मॉर्णिंग स्टुडेंट्स, आइम रिणा रावत, फोर्ट ग्लास एल्टेजी, एंड तुडेइ वी आर वो इंटू लान्ग सब्जेक्ट इंग्लिश, आज मैं आपको इंग्लिश में पढ़ाऊंगी, स्पैलिंग, इससे पहले मैंने आपको A4, Apple, B4, Ball की स्पैलि सारे बच्चे ध्यान से रेखेंगे, सी, ए, टी, कैट, कैट मिज बिल्ली, सी, ए, दी, कैट, कैट मिल्ली, सी, ए, टी, कैट, कैट मिल्ली नेय lounge टी, ए, कैट मिल्ली, नेक्स टाइगा, D. O. G. Dog. Dog means kutta. D. O. G. Dog. Dog means kutta. D. O. G. Dog. Dog means kutta. Now repeat again. आज मैंने आपको क्या लिखाई है? Spelling's लिखाई है. C for cat and D for dog. C, A, T. Cat. Cat means billy. C, A, T. Cat. Cat means billy. C, A, T. Cat. Cat means billy. D. O. G. Dog. Dog means kutta. Dog means kutta. D. O. G. Dog. Dog means kutta. D. O. G. Dog. Dog means kutta. सारे बच्चे अपनी नोट्बूपे ऐसे ही लिखेंगे. उपर आपका टॉपिक आएगा Spelling's. इस साइड आप लिखोगे Cat की Spelling. नीचे आप पिक्चर बनाओगे Cat की. इस साइड आप लिखोगे Dog की Spelling. नीचे Dog की पिक्चर बनाओगे. प्रतेश सेंटेंस के बाद आप 119 लिख करोगे. Good handwriting में लिखोगे. और इसको अच्छे से लन भी करोगे. ओके? Thank you.